तो दोस्तों बीएड को लेकर डॉक्टर राम मनोहर लोहिया ने ऑफिशियली डेट शीट जारी कर दिया कि एग्ज़ाम्स कब होगा और कितने घंटे का होगा। जब आप उस डेट शीट को देखेंगे तो आश्चर्य रह जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, आश्चर्य रह जाएंगे। और इसी आश्चर्य के साथ मैं ये जानना चाहता हूँ, मतलब ये शॉकिंग है कि आखिर क्या दुश्मनी है बीएड वालों से भाई। आखिर मतलब ऐसा, ऐसी इतनी शॉकिंग, इतनी आश्चर्य करने वाली डेट शीट, वो भी अचानक क्या हो गया भाई, क्या दुश्मनी है बीएड वालों से। तीन घंटे का पेपर और कोई गैप नहीं। पहले डेट शीट को देखिए, फिर चर्चा करेंगे कि कैसे क्या करना है, इस डेट शीट में कैसे तैयारी करना है। पहले डेट शीट देख लेते हैं एक बार। तो डेट शीट की ऑफिशियल कॉपी जो यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे है वो ये है। इसमें ज़रा कुछ चीज़ें आप गौर करिए। देखिए 26, 27, 28 बीएड फर्स्ट ईयर के तीन जो कॉमन पेपर है वो लगातार हैं बिना किसी गैप के, वो भी सुबह 9 से 12, यानी कि तीन घंटे का पेपर। अपने यूनिवर्सिटी में यकीन करिए, जो भी, चाहे वो बीएससी, बीकॉम, बी फार्म, जो भी पेपर्स हुए ना, इस बार 2021 में कोविड की वजह से डेढ़ घंटे का पेपर हुआ था, लेकिन बीएड वाले आप लोगों के लिए ये जो पेपर होगा वो तीन घंटे का होगा। इसीलिए तो क्या दुश्मनी है, तीन घंटे का पेपर, वो भी बिना किसी गैप के। फर्स्ट पेपर 26 को, सेकंड पेपर 27 को, थर्ड पेपर 28 को। और अगर सोचिए किसी का संस्कृत हो, हिस्ट्री हो, जियोग्राफी या कॉमर्स हो, तो उसका तो चार दिन में पेपर ख़त्म, 26, 27, 28, 29, 30, लगातार बैक टू बैक तीन घंटे का पेपर 9 से 12, ये पेपर का फॉर्मेट है। इसीलिए भाई क्या मतलब इतनी शॉकिंग, इतनी शॉकिंग डेट शीट शायद ही कभी आई होगी। अच्छा, इसमें कुछ चीज़ें नोटिस करने वाली बात है। तीस तारीख को आपका एक पेपर है, ठीक है। तीस तारीख को आपका अगर कॉमर्स या जियोग्राफी है, भूगोल या आपका कॉमर्स है, तो तीस को पेपर है। तीस तारीख के बाद से सात दिन कोई पेपर ही नहीं है, सात दिन कोई पेपर नहीं है, आठ दिन सॉरी इकतीस का महीना, तो आठ से अब दूसरा पेपर शुरू होगा। अगर आपका ऑप्शनल पेपर हिंदी है तो आठ को पेपर होगा। तीस तारीख के बाद से इकतीस से सात तक कोई पेपर नहीं है, आठ दिन का गैप है। शायद हो सकता है उसमें कुछ ऑफिस, हाँ दिवाली चार तारीख को दिवाली है आपका, चार तारीख का दिवाली, और मुझे लगता है कि दिवाली नहीं, यहाँ पे विद्यार्थियों का दिवाला निकल गया। बिल्कुल कैसे खुशी से बच्चे दिवाली मनाएंगे, आगे उनके सर पे पेपर का टेंशन होगा। तो तीस तारीख के बाद से सीधे आठ को पेपर है, और उसमें भी आपका ऐसे पेपर सेट किया गया है कि आप गैप ले ही नहीं सकते। क्यों नहीं ले सकते? क्योंकि मैथ का जो सब्जेक्ट होता है क्या होता है, मैथ के साथ सब्जेक्ट फिजिकल साइंस होता है। तो देखिए मैथ और physical science back to back सोलह सत्रह, सोलह सत्रह, फिजिकल साइंस और बायो का क्या पेपर होता है, बायो और फिजिकल साइंस ये भी बैक टू बैक देखिए आप, सत्रह अठारह, सत्रह को फिजिक्स, अठारह को बायोलॉजी, बैक टू बैक। और देखिए दोस्तों 22 तारीख को यानी कि नवंबर 22 को आपका आखिरी पेपर होना है। अब आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपका रिजल्ट कब घोषित होगा। 22 नवंबर को आपका बीएड फर्स्ट ईयर का लास्ट पेपर होना है, यानी कि जिसका नागरिक शास्त्र है उसका पेपर 22 तारीख को होगा। तो कुछ इस प्रकार से डेट शीट जारी कर गई है दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा शॉकिंग है। अब तीन घंटे के पेपर में याद रखिए, पार्ट ए में दस के दसों क्वेश्चन अटेम्प्ट करें, मतलब आप पाँचों यूनिट पढ़िए, और सेक्शन बी के पाँच में से पाँच और सेक्शन सी के चार में से दो, यानी कि पाँचों यूनिट अब पढ़िए। जो मेन मेन टॉपिक्स हैं, टॉपिक को समझिए, हेडिंग को समझिए, अंदर की चीज़ों को ध्यान में रखिए, और कुछ अब आपको बिल्कुल भिड़ जाना है। आपके पास टाइम कितना है, आज है आपके आठ तारीख, ठीक है, आठ तारीख को ये सूचना जारी कर दी गई, और पेपर कब से होना है, छब्बीस तारीख से, यानी कि कुल मिला के आपके पास अट्ठारह दिन का टाइम है, बस अठारह दिन का टाइम है, ठीक है दोस्तों। तो अट्ठारह दिन में अगर आप कहें तो पाँच यूनिट, पाँच सब्जेक्ट इंटू पाँच यूनिट, पच्चीस यूनिट। अगर आप एक दिन में एक यूनिट भी ख़त्म करते हैं तब भी आप एग्ज़ाम तक ख़त्म नहीं कर पाएंगे। तो इसीलिए बिल्कुल अब शुरू कर देना है पढ़ाई। डेट शीट जारी हो गई, तीन घंटे का पेपर और पूरा का पूरा जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसकी सीरीज यहाँ पे उसकी लिस्ट आपको दे दी जाएगी। मगर हाँ, आप प्लीज़ लास्ट फोर ईयर के क्वेश्चन पेपर को जो पूछा गया मोस्ट रिपीटेड उसको ज़रूर देखिएगा। बाकी जैसे कोई सूचना होती है आपको बताया जाएगा। इस वीडियो से, इस चैनल से जुड़ जाइए इस वीडियो को लाइक करके। और देखिए तीन घंटे का बहुत ही शॉकिंग है। By the way, best of luck for your future, best of luck for exams. See you in the next video, see in the comment box. जय हिंद, जय भारत दोस्तों।